प्राइम टीवी में मैं हूँ आपके साथ प्रियातिवारे शुरुआत करते हैं खबरों की उससे पहले नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबर पर परुखबास से इस वक्त की बड़ी खबर पुलिस नहीं करा पा रही है नाइट कर्फ्यू का पालन शाम साथ बजे बाजार बंध होने का है नियम देर रात तक दुकान में बेची जा रही है शराब शराब बेचते वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हुआ है लगातार आपको बड़ी खबर बता रहे हैं पुलिस के सामने धड़ले से शराब की बिक्री की जा रही है वहीं ये पुरा मामला महुदरवास अथानाचेत के रकाब गंच का है तो बड़ी खबर लगातार फरुखाबास से चाह एक तरफ कोरोना कर्फ्यू से लोग घर से बाहर नी निकल पा रहे हैं दूसरी तरफ जो शराब माफियां वो लगातार शराब बेच रहे हैं लेकिन इसका पुलिस की बात की जाए तो वो भी कहीं न कहीं इस पर नाकाम साबित हो पा रही है लगातार देरात तक शराब बेची जा रही है पुलिस इस मामले में कोई भी कारवाई करती हुई नज़र नहीं आ रही है तो बड़ी खबर लगातार परुखा बाहसे बता रहे है मौध दर्वाजा थाना च्छेत के रकाब गंच का ये पूरा मामला है तो इस वक्त की बड़ी खबर लखनव से पॉलिटिकनिक चौराहे पर बदमाशों शे मुटभेड मुटभेड में नो बदमाश को गिरफतार किया गया है वारदात को अंजाम देने निकले थे बदमाश तो लगातार बड़ी खबर लखनव से बता रहे है पिस्टल तीन तमंचो और तीन बाइक बरामत की गई है पुरा मामला गाजीपूर छेट के पॉलिटिकनिक चौराहे का है तो इसी खबर पर जादा जानकारी के लमाज साथ पोन लाइन पर जुड़ चुके हैं हमारे समाता शीवा तो शीवा जी आपसे जाना चाहेंगे कि क्या कुछ पूरा मामला है देखे प्रिया कुछ दिनों पहले ही ये कहा जा रहा था कि लखनों के गाजीपूर ठानशेट के संजय गांधीपूरम में एक तकैसी हुई थी और बदमाशों ने कोरियर कंपनी के अंदर कुछ लोगों की बच्टक बना करके उनसे कई लाग रुपए लूटे थे और उसी वे वांचित चल रहा है जो कुछ अपरा दी है और पुलिस टीम को कल दे रात चपलता प्राप्त हुई है कि पॉलिटेकनिक्स चौराय थे तीन बाइकों से बदमाश जो जा रहे थे नौ बदमाश उनको पुलिस मुटबेड में गिरफ्तार किया गया है और यह बता जा रहा है कि पुलिस समिशन ह्यारी की然后 आड़ पी नौत की क्राइम में इस पूरे मामले में बाइगाती आएक शामिल है जो कि पुलिस के बड़े अफसर इस बात को बता रहा है कि यह जो बदमाश है वो कोई आम बदमाश नहीं है यह पूरा बड़ा गैंग है और इसमें कई लोग शामिल हो सकते फिलाल लोगों की गिरफतारी हुई है जिनके पास तमंचा विस्तन और कई नगदी जो है वो बरा कर रही है आगे क्या कुछ कारवाई करेंगी पुलिस जिस तरीके से गिरफतारी की जा चुकी है जो बदमाश थे तो क्या लगता है शिवा आगे क्या कुछ कारवाई की जाएगी इस पर इंटेरोगेशन के बाद भी सारी चीजे सामने आपाएंगी क्योंकि बड़ी ड़क कर रही थी लेकिन यह जो नौ लोग गिरफतार हुए है यह किन जगे के रहने वाले हैं कहा कहा इनों ने टकेटिया की है और किस जगे से यह लोग बांशे थे इन सभी चीजों का पता लगाने के लिए पुलिस के बड़े अफसर कल रात मौके पर पहुँचे थे और यह कह इन्टेरोगेशन का पार्ट है फिलाल लखनो पुलिस को इस गैग के पकड़े जाने से बड़ी रहत बिलिए तो इसी घर पर मासाथ हमारे समात्ता शीवा जूड़े थे जिन्होंने बताया कि किस तरीके से मुटभेड़ूई और पुलिस क्या कारवाई करने वाली है आप थी ये पूरा मामला पॉलिटिकनिक चौराहे का है देर रात मुटभेड हुई और पुलिस ने फिलाल इसमें बड़ी कामियाभी हासिल कि आपको बता दे कि ये जो बदमाश थे उनका जो गैंग की बात करे तो इक बड़ा गैंग था फिलाल गाजे पुर्थाने में पुल अफ्तार की हैं जिसमें तीन तमंचे और तीन बाई शामिल है वैसी बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है इस बीच की बड़ी खबर आज पी एम मोदी से उदर ठाकरे मिलेंगे जहां महराश्ट सी एम उदर ठाकरे से मुलाकात करेंगे तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको वता रहे है जहां जो पी एम मोदी से उदर ठाकरे मिलेंगे महराश्ट सीम उदर ठाकरे मुलाकात करेंगे वैं मुलाकात ग्यारबजे होगी इस वक्त की बड़ी खबार यूपी बीजेपी अध्यक्ष स्वतंद्र देव सिंग का दौरा सहरनपूर बागपद शामली के दौरे पर रहेंगे स्वतंद्र देव से बीजेपी कार्याले पर पदाधिकारियों के साथ बैठक करेंगे दिवंगत भाजपा नेताओं के घर जाएंगे स्वतंद्र देव से दिवंगत विजय कश्यप के घर जाएंगे स्वतंद्र देव तो लगातार आपको हम इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं पर यूपी बीजेपी अध्यक्ष स्वतंदेव सिंग का दौरा है आपको बता दे कि सहारनपुल बागपत शामली के दौरे पर रहेंगे स्वतंदेव सिंग वहीं बीजेपी कार्याले पर पताधिकारियों के साथ भी बैटक करेंगे वहीं दिवंगत भाजपा नेताओं के घर भी जाएंगे स्वतंद्देव सिंग तो लगातार स्वक्त की बड़ी खाबर हम आपको बता रहें जहां यूपी बीजेपी अध्यक्ष स्वतंदेव सिंग लगातार दौरे पर हैं सहारनपुल बागपत शामली का दौरा करेंगे स्वतंदेव सिंग जहां पड़ीपी सब्सक्राइब के घर जाएंगे सुतन देव से इस वक्त की बड़ी ख़बर सामने आ रही है 24 गंटे में 12 नए कोरोना पॉजिटिफ केस मिले हैं जिले में कोरोना मरीजों की संख्या आपको बता दें कि जिले में अब तक कोरोना से 316 लोगों की मौत हो चुकी है वहीं बरेली IDSP प्रभारी ने इस की जानकारी दी है तो लगातार इस वक्त की बड़ी ख़बर बरेली से है जहां 24 गंटे के अंदर कोरोना के 12 नए पॉजिटिफ केसे सामने आ हैं 43,791 कोरोना मरीज मिले हैं वहीं जिले में अब तक कोरोना से 316 लोगों की मौत हो चुकी है पूरे घटना की जानकारी आपको बता दें बरेली IDSP ने दी है इस तरीके से कोविट का ग्राफ आपको बता दें बरेली में भी अब तेजी से बढ़ता जा रहा है 44 गंटे में फिर से 12 नए कोरोना पॉजिटिफ केसे सामने आ हैं मरीजों की संक्या 43,791 तक पहुँच गई है वहीं बात करें मौतों की संक्या की तो वो भी 316 के आस पास पहुँच गई है बरेली IDSP प्रभारी ने कोरोना से जुड़ी अपडेट साजा किया है तो लगातार इस वक्त की बड़ी कबर बरेली से हम आपको बता रहे है जहां 24 गंटे में कोरोना के 12 नए पॉजिटिफ केसे सामने आ हैं वहीं कोरोना मरीजों की संक्या की बात करें तो उनका भी आक्रा लगातार बढ़ता गया है मौतों की बात करें 316 मौते हो चुकी हैं कोरोना से अब तक कोरोना की पूरी अपडेट बरेली IDPSC ने दी है तो लगातार इस वक्त की बड़ी कबर बरेली से हम आपको बता रहे हैं 24 घंटे में 12 नए कोरोना केसस सामने आए है पैसी बीच कौशामबी से इस वक्त की बड़ी ख़वर टोल टैक्स के पास गौत असकर गिरफतार मुटबेड के दौरान पुलिस ने किया गिरफतार 25 जार के टॉप 10 इनामी से मुटबेड गौत असकर पर 40 से जादा केस दर्ज है पुटबेड में आरोपी के पैर में गोली लगी वही पुलिस ने जिलास्पताल में इलाश के लिए उसे भड़ती कराया है तो लगातार इस वक्त की बड़ी कबर हम आपको कौशामबी से बता रहे हैं जहां पर टोल टेक्स के पास गौत असकर को गिरफदार किया गया है जहां मुटबेड के दौरान पुलिस ने गौत असकर को गिरफदार किया है वहीं 25,000 के टॉप 10 इनामी से पुलिस की मुटबेड हुई है गौत असकर पर 40 से जादा केस पहले से ही दर्ज हैं पतादे मुटबेड में आरोपी के पैर में गोली लगी थी फिलाल पुलिस ने इलाज के लिए आरोपी को जिलास पतार में भड़ती कराया है बड़ी कबार लखनव से है जान लखनव विकास प्रदीकरण की बोल्ट बैठक आज है जिया बोल्ट बैठक में कई महत्पूर प्रस्ताव रखे जाएंगे सपा सरकार के फैसले को बदलेगा LDA तो लखनव से इस वक्त की बड़ी खबर है लखनव विकास प्रदिकरण की बोल्ट बैठक आज होगी आपको बता दे कि इस बोल्ट बैठक में कई महत्पूर प्रस्ताव लिये जा सकते हैं सपा सरकार के फैसले को LDA बदलेगा तो लखनव से बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर लखनव विकास प्रदिकरण की आज बोल्ट बैठक होने वाली है और ऐसा कहा जा रहा है कि इस बोल्ट बैठक में कई महत्पूर प्रस्ताव रखे जाएंगे और LDA जो है वो सपा सरकार के कई फैसलों को बदलेगा लखनव विकास प्रदिकरण आज बोल्ट बैठक करने वाला है आपको बता दे कि इस बोल बैठक में कई एहम महत्पूर प्रस्ताव जो हैं वो रखे जाएंगे और ऐसा माना जा रहा है कि जो LDA है वो सफासरकार के कई फैसलों को बदलेगा लाल बोल बैठक के बाद ये साफ हो जाएगा कि किन फैसलों को बदले जाएंगे और कौन से जो एहम फैसले हैं वो रखे जाएंगे क्योंकि कई सारे ऐसे प्रस्ताव हैं जिनको रखने की उमीद की जा रही है और साथी LDA जो है वो सपा सरकार के कई फैसलों को बदलने की बात कह रहा है तो लखनव से मापको लगातार इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं जहां लखनव विकास प्रदिकरण की आज बोल्ड बैठक होगी और इस बोल्ड बैठक के दौरान कई मेहत्वकूल प्रस्ताव भी रखे जाएंगे और साथ मैं आपको बता दे कि LDA सपा सरकार की कई साथ लोग को बदलेगा तो इसी खबर पर हमारे सायोगी मनीश जूर चुके हैं तो मैं मनीश जी आप से जाना चाहेंगे कि यह जो बोल्ड बैठक होने वाली है क्या लगता है कौन से ऐसे जो मेहत्वकूल प्रस्ताव हैं वो इस बैठक में रखे जाएंगे आज शाम करीब चार बजे बोट की बैठक होनी है अल्ड बोट की बैठक में सबस्ते बड़ा जी पस्ताव अनला है वो सुल्टान को रोड टाउंशिप पे सैसला आज आतकता है आपको अब करीब चार बेकर की नई टाउंशिप करने की तयारी की जाली है जिसमें करीब 2,000 अकर जमीन साहरा को सपा सरकार के इसमें दिया गया था इसको विक्सिप करने के लिए उनको लाइसेस भी दिया गया था लेकिन आपको बता दे कि जो सहारा है वो जमीन का आगेकर नहीं साथी साथ आपको बता दे कि प्रादिकर के रिक्सायत्रों का एक मुश्च विक्रेक के जाने पर पैसा ले सकते हैं और कोविड-19 के दिश्टिकर संपत्यों के किस्तों पर लगने वाले ब्याज जमें छूट दी जाएगी जो की सबसे बड़ी एक आम आदमी के लिए जो आगू की नहीं जाती है और इस बोर्ट की बैटेक बाद शायद में इतारे जारी की जाएगा इसके लिए प्रस्ताव रखाव रखा जा सकता है जिसको आज मर्जूरी मिल जाए मरीज जी जिस तरीके से का जा रहा है कि जो लडिये वो सपा सरकार के कई फैसलों को बदलेगा तो क्या लगता है ऐसे कौन से फैसले हैं जिनको बदले बदलेगा लडिये मैंने आपको पता है कि सबसे बड़ा जो फैसला था फुल्तान फूरोड पर जो टाउंचिफ बनाने की बात चले थी ये सफ़ा सरकार में प्रेगा था कि इसको आई टी डेवलिफ करेंगे इसके लिए दो हजार जमीन दो हजार एकर जमीन की टाउंचिफ ले साहारा को दि सबसे बड़ा फैसला यही आने के वीद है बहुत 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 धन्यवाद आपका मासा जुलने के लिए तो इसकवर पर मासात हमारे सायोगी मनीज जी जुलेते जिन्होंने बताया कि किस तरीके से जो आज बैठक होने वाली है उसमें कौन से महत्रपूर फैसले लिए ज वह इस बीच बड़ी कवर सामने आ रही है आगरा लखनो एक्सप्रेस वे पर सड़क हाथसा हुआ है डबल डेकर बस में ट्रक ने जोरदाल टककर मार दी है वह इस पूरे हाथसे में नो लोग घाल हो गया है जबकि चार की हालत गंभीर बताई जा रही है आपको बता दे स सवारी लेकर दिल्ली से बस इतावा जा रही थी तब ही रास्ते में ये बड़ा असड़क हाथसा हुआ है तो लगातार बड़ी ख़बर आपको बता रहे है जहां आगरा लखनो एक्सप्रेस वे पर बड़ा हाथसा हुआ है डबल डेकर बस में ट्रक ने जोरदाल टककर मा असी ख़बर पर ज़्यादा जानकारी के लामा साथ फोल लाइन पर जूड़ चुके हैं हमारे समयाता शीवा तो शीवा जी क्या कुछ पूरा बामला है लेके प्रिया तकरीबल सुमें साड़े तीन बजे के आसपास की घठना है और फिरोजबाद में लगनो आगरा एक्स जो इस्थानी लोग थे जो गाओं के आसपास के लोग थे जो की भीशन साला खासा था तो आसपास से लोग भी मौके पर मौजूद थे और जो रेक्स की ऑपरेशन है तकरीबल दो गंटे तक चला था और वहां से लोगों को तो प्राइवेट हस्पताल ले जाए गया और वहां से कुछ लोगों को जिनकी खालत बहुत जारा नादर पने हुई थी उनको वहां के जिलास्पता ले जाए गया है फिलाल इस पूरे घटना क्रब में लौलोग भायल है जो की ट्रक्चालग था उसको पुलिस सहीरा सक्वे ले लिया है वजह जो घटना की बताई जा है वह यहीं बताया रही कि ट्रक्चालग पुजा वह नीन में था और इसी वजह से उनकी हालत बहुत जादा क्रिटिकल है फिलाल डॉक्टरों की निगरानी मों सभी चाल लोगों को रखा गया है और इस पूरे घटना क्रम में जो सभी लोग है वो पूरी तरीके से सुलक् भयानक थी बहुत जादा बीशन सड़क हाथा था लेकिन कोई भी इस पूरे घटना क्रम में कैजॉल्टी नहीं हुई है जो घायल हुए है जबकि चार लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है आपको बता दे कि इसी खबर पर हमाया साथ हमारे सयोगी अभी शीवा जी जुड़े थे जिन्होंने बताया कि जो ये घटना है आपको बता दे कि पुलिस मौके पर पहुची ये थी और पुलिस का जो चार लोग ते उसमें से कहना है कि जो पूरी घटना हुई है ऐसा बता जा रहा है कि जो चालक है वो नीन में था जिसके कारण ये बड़ा हाथसा हुआ है फिलाल नौ लोग इस घटना में घायल हुए है जबकि चार लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही थी आपको जो चार लोग गंभीर हुए हैं उनको अस्पताल में भरती करा गया है डॉक्टरों का ऐसा कहना है कि अभी उनकी जो हालत है वो काफी क्रिटकल बनी हुई है वही नौ लोग जो गंभीर थे मामूली चोटे उनको आई है लेकिन जो चार लोग थे उसमें से उनकी हालत मानना है कि यह जो घटना हुई थी और चालन नुनीन में था इसकी वज़े से बड़ा हाथसा हुआ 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 है कि वैसी बीच देवरिया से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है सपाजिला अद्यक्ष के खिलाफ खोला मोर्चा कि सपाईयों ने अद्यक्ष के खि दिलीप यादा उपर आ रहो जिला द्यक्ष पर पैसा अपने का रोप लगा है सपाकारिकरताओं को रसी नहीं दी गए सपाकार्याले पर धरने पर बैठे कारिकरता तो लगातार इसले वक्त की बड़ी खबर देवरियास हमआपको बतारे जहां पर सपाजिला अद्यकष के खिलाफ मोर्चा खोला गया है जैसा कहना है कि सपाकारिकरताओं को बंशी नहीं दी गई है जिसके चलते हैं सफाक कार्याले पर कारिकरता जो हैं वो धर्णे पर बैठे हुए है फिलाल रुकते हैं एक छोट से ब्रेक के लिए आप कही मज जाएगा देखते रहें प्राइम टीवी